और लोगों को जब भी इंटरनेट यूज करना होता है तो उनके जुबान से निकलता है गूगल, गूगल एंड गूगल। नमस्कार दोस्तों, इंटरनेट यानी कि गूगल। जब भी इंटरनेट की बारी आती है तो जुबान पे गूगल ही याद आता है। अधिकतर लोग गूगल को इंटरनेट के नाम से ही जानते हैं। और भी ऐसी कई सारी कंपनीज है जो अपने प्रोडक्ट के लिए वो फेमस हो चुकी है, जैसे हार्पिक। हार्पिक एक बेसिकली टॉयलेट क्लीनर है, लेकिन ये इतनी पुरानी और फेमस हो चुकी कि जब भी यूजेज ऑफ टॉयलेट क्लीनिंग की बारी आती है तो लोगों को हार्पिक ही याद आता है। ठीक उसी तरह एक कंपनीज है गोदरेज। गोदरेज एक कंपनी है, बट ये प्रोडक्ट है इनका अलमीरा, ना कि गोदरेज। कहने का सीधा सा मतलब यह है कि जब भी कोई कंपनी, कोई ब्रांड, चाहे वह प्रोडक्ट बनाती हो या सर्विस प्रोवाइड करती है, और वह फेमस होने के बाद उस प्रोडक्ट को फेमस कंपनी के नाम से ही जाना जाता है। अब बात कर रहे हैं गूगल की, तो गूगल एक search engine है। गूगल के अलावा भी कई सारे search engine market में आए, जैसे Microsoft Bing, Yahoo, Opera Mini और ना जाने कितने सारे search engine आए और गए। बट गूगल पिछले 25 सालों से कंटिन्यू चलता आ रहा है और लोगों को जब भी इंटरनेट यूज करना होता है तो उनके जुबान से निकलता है Google, Google and Google. But अब इसी गूगल को टक्कर देने के लिए एक कंपनी आ चुकी है जिसका नाम है SearchGPT। तो आखिर चलिए जानते हैं कौन है SearchGPT। आप SearchGPT तो नहीं जानते होंगे, लेकिन मेक श्योर कि आप चैट जीपीटी का नाम आपने ज़रूर सुना होगा। जी हाँ, वही चैट जीपीटी जिसे सन 2022 में सैम अल्टमन के द्वारा रिलीज किया गया था, जिनकी कंपनी का नाम है openai. और इसके मिलियंस ऑफ यूजर कुछ 4 से 5 दिनों में हो गए थे। और जब से चैट जीपीटी के लोग दीवाने होते चले गए, अब इसके करंट यूजर हैं 200 मिलियन, यानी कि 20 करोड़ से भी ज़्यादा इसके यूजर हो चुके हैं। ऐसा नहीं है कि गूगल ने भी अपना चैटबॉट लॉन्च नहीं किया, गूगल भी एक पर एक चैटबॉट रिलीज करता रहा। पहले बार्ट को लाया, फिर जेमिनी को लाया, बट चैट जीपीटी बहुत ही नेक्स्ट लेवल का रहा है, काफ़ी ही सेटिस्फाइंग यूजर रहे हैं इसके। अब उसी चैट जीपीटी वाली कंपनी openai ने अपना search engine लॉन्च कर दिया है जिसका नाम SearchGPT है, और यह एक प्रोटोटाइप है। जैसे हमें गूगल से कुछ भी पूछना हो वो एक लाइन में आपको बता देगा या फिर 8-10 रिलेटेड लिंक्स दे देगा, आप उसे ढूंढते रहो। लेकिन SearchGPT आपके जवाब का क्लियर एंड रेलिवेंट रिजल्ट देगा, साथ ही डिटेल में आंसर देगा और आपका मन करेगा उससे कन्वर्सेशन कंटिन्यू करते रहे, जैसे कि मानो हम किसी व्यक्ति से बातें कर रहे हैं। अब जैसे हमने पूछा कि भारत की राजधानी कहाँ है, तो वो आपके आंसर तो बताएगा साथ साथ कि भारत की राजधानी दिल्ली है, और वहाँ के ऐतिहासिक जगहों को भी बताएगा और उससे रिलेटेड चीज़ों को भी बताएगा बिना पूछे। SearchGPT अभी टेस्टिंग फेज में है, तो इसका यूजेज कुछ खास यूजर्स ही कर सकते हैं, बट आप यहाँ से इसके वेटिंग लिस्ट को ज्वाइन कर सकते हैं। और जैसे ही कोई openai की तरफ से या SearchGPT के लिए कोई अपडेट आता है तो सबसे पहले आपके लिए वीडियो लेके आऊँगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स किसी और वीडियो के साथ, तब तक इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.